Hello friends, welcome to crazy GK trick. मैं गौरव यादव एक बार फिर दोस्तों आप सभी का यहाँ पर स्वागत करता हूँ। दोस्तों हमारी LOGICAL REASONING की सीरीज में अब हमारे नेक्स्ट चैप्टर analogy पर आ चुके हैं, जिसे हिंदी में साद्रश्यता भी कहा जाता है। दोस्तों इसके पहले यहाँ पर हमने LOGICAL REASONING की सीरीज में आठ चैप्टर पढ़ चुके हैं। यदि किसी फ्रेंड ने इन सभी चैप्टरों के वीडियो नहीं देखे हैं और वो देखना चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहां पर आपको इन सभी चैप्टरों की वीडियो अवेलेबल हो जाएंगे। और दोस्तों आप यदि इन सभी चैप्टरों की पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर चले जाइए, वहां पर आपको इन सभी चैप्टरों की पीडीएफ अवेलेबल हो जाएंगी। और साथ ही साथ दूसरे जितने अदर सब्जेक्ट हम लोग पढ़ा रहे हैं आपको यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर, उन सभी की पीडीएफ भी आपको वहां पर अवेलेबल हो जाएंगी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर हम analogy की। तो analogy में दोस्तों दो से तीन क्वेश्चन बिल्कुल फिक्स हैं। जैसे कि अभी हमने SSC CHSL 2020 में देखा, यहाँ पर तो चार से पांच क्वेश्चन तक पूछे गए मैक्सिमम analogy के। अलग अलग analogy होती हैं, तीन टाइप की analogy होती हैं, उनमें से क्वेश्चन पूछे गए हैं। मैक्सिमम दो से तीन क्वेश्चन तो एग्जाम में आए ही हैं। ठीक है, चलिए आइए, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बिल्कुल सिंपल है, आइए इस पर डिस्कस करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने आपको कुछ देर पहले बताया analogy जो है वह तीन टाइप से पूछी जाती है, टाइप वन, टाइप टू और टाइप थ्री। देखिए टाइप वन में जो है वह आपके कुछ शब्द दिए जाते हैं जो कि रिलेट करते हैं एक दूसरे को। दूसरे वाले टाइप में हम दोस्तों यहाँ पर नंबरों की analogy पढ़ेंगे, ठीक है, यहाँ पर वर्ड्स की analogy पढ़ेंगे, यहाँ पर नंबरों की analogy पढ़ेंगे, ठीक है, और यहाँ पर हम अल्फाबेट की analogy पढ़ेंगे। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले हम टाइप फर्स्ट की। चलिए आइए इसे ब्रीफली समझते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, टाइप फर्स्ट में किस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे या पूछे जाते हैं। देखिए नीचे दिए गए प्रश्नों के विकल्पों में से संबंधित शब्द ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, रिलेशन निकालना है और ऑप्शन को टिक करना है। जैसे कि देखिए यहाँ पर पहला सवाल है हमारा, गोल जिस प्रकार संबंधित है फुटबॉल से। अब आप ध्यान दीजिए यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर ये जो दो बिंदु हैं ये डिनोट करती हैं जिस प्रकार को, ठीक है, जिस प्रकार गोल जो है वह फुटबॉल को संबंधित है या गोल जो है वह फुटबॉल से जिस प्रकार संबंधित है, और यहाँ पर ये जो चार बिंदु हैं इसका मतलब होता है उसी प्रकार, मतलब समानुपात। उसी प्रकार बास्केट संबंधित होगा, यहाँ पर बास्केट संबंधित होगा किससे, तो यहाँ पर देखिए हमारे पास चार ऑप्शन है, इनमें से हमें एक लगाना है। तो आपको ध्यान क्या देना है दोस्तों, जिस प्रकार से यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में जो भी रिलेशन निकलेगा, ठीक है, यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में सभी क्वेश्चनों में जो भी रिलेशन निकलेगा वैसा का वैसे रिलेशन हमें राइट हैंड साइड में भी निकालना है। तो देखिए जिस प्रकार से गोल जो है वो फुटबॉल में होते हैं, तो उसी प्रकार दोस्तों बास्केट जो है कहां पर होता है, बास्केटबॉल में। बिल्कुल सिंपल था, ऑप्शन डी बिल्कुल सही। तो यहां पर हम क्या फिल करेंगे, ऑप्शन डी बास्केटबॉल। क्लियर है? जिसे दूसरा क्वेश्चन है, जिस प्रकार से क्रिकेट संबंधित है पिच से, जिस प्रकार से क्रिकेट संबंधित है पिच से, उसी प्रकार मुक्केबाजी संबंधित होगा किससे? तो देखिए यहाँ पर क्रिकेट जो है वो पिच पर खेली जाती है, ठीक है, बैटिंग जो है उसकी पिच पर खेली जाती है। उसी प्रकार से मुक्केबाजी कहाँ पर होती है? तो मुक्केबाजी होती है रिंग में। तो ऑप्शन कौन सा सही है यहाँ पर? ऑप्शन बी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है, जिस प्रकार नाक का संबंध चेहरे से है, जिस प्रकार नाक का संबंध चेहरे से है, उसी प्रकार उंगली का संबंध होगा। आपका आंसर आ चुका होगा दोस्तों। जिस प्रकार से नाक जो है वह चेहरे पर होती है, उसी प्रकार जो उंगली है वह कहाँ होती है? हाथ पर, हैंड पर। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला है क्वेश्चन, दीप तीव्रता रिलेटेड टू कैंडला। मतलब जिस प्रकार से दीप तीव्रता रिलेट करता है कैंडला को, ठीक है, इसे इंग्लिश में ग्लो इंटेंसिटी बोलते हैं, उसी प्रकार से दबाव संबंधित होगा किससे? तो देखिए यहाँ पर जो है दीप्त तीव्रता की जो यूनिट होती है वह होती है कैंडला। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर दबाव की जो यूनिट होगी वह किस प्रकार रिलेटेड होगी, किससे रिलेटेड होगी? पास्कल से। ठीक है, जिस प्रकार से दीप्त तीव्रता को या हम बोल सकते हैं ग्लो इंटेंसिटी को कैंडला में नापा जाता है, उसी प्रकार दबाव को पास्कल में नापा जाता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए, भारत जिस प्रकार संबंधित है बाघ से, भारत जिस प्रकार संबंधित है बाघ से, उसी प्रकार नेपाल संबंधित होगा किससे? तो यहाँ पर राष्ट्रीय पशु की बात चल रही है। जिस प्रकार से भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है बाघ, उसी प्रकार से नेपाल का राष्ट्रीय पशु क्या है गाय। क्लियर है? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा हमारा? ऑप्शन डी। तो ऐसे कुछ सवाल दोस्तों आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। आइए इसके पांच सवाल और कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रकार से लोकतंत्र संबंधित है भारत से, उसी प्रकार से साम्यवाद संबंधित होगा किससे? तो यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो लोकतंत्र चलता है दोस्तों भारत में, मतलब डेमोक्रेसी चलता है भारत में। उसी प्रकार से साम्यवाद, ठीक है, वह कहाँ चलता है? तो वह चलता है चाइना में या चीन में, ध्यान रखेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हीमोग्लोबिन का संबंध जिस प्रकार रक्त से है, उसी प्रकार से क्लोरोफिल का संबंध। तो जिस प्रकार से दोस्तों हीमोग्लोबिन रक्त से संबंधित है, उसी प्रकार से क्लोरोफिल जो है वह किससे संबंधित होगा? पत्तों से। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला है, जिस प्रकार से घोंसला संबंधित है पक्षी से, उसी प्रकार से गुफा संबंधित है। तो जहां पर जैसे घोंसला में क्या रहता है पक्षी, उसी प्रकार से गुफा में कौन होता है इन चारों में से? तो यहाँ पर कौन रहता है? सिंह, मतलब लॉयन। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए इन्फ्लुएंजा जिस प्रकार से संबंधित है विषाणु से, मतलब विषाणु से क्या होता है इन्फ्लुएंजा, उसी प्रकार से दाद होता है किससे? कवक से, ऑप्शन सी। ठीक है, तो इसमें हमारा साइंस भी कवर हो रहा है और ये चीज analogy में भी पूछी जा रही है, और ऐसे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में भी पूछे गए थे।
है ना, जिसमें साइंस के क्वेश्चन लिए गए थे और उन्हें analogy फॉर्म में पूछा गया था। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जिस प्रकार द्रव्यमान संबंधित है किलोग्राम से, उसी प्रकार मात्रा संबंधित होगी किससे? तो देखिए यहाँ पर ये जो किलोग्राम है यह यूनिट है किसकी, द्रव्यमान की। उसी प्रकार मात्रा की यूनिट क्या होगी यहाँ पर, लीटर। क्लियर है? चलिए तो ये था दोस्तों टाइप फर्स्ट, जिसमें कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। आइए हम बढ़ते हैं टाइप सेकंड पर, जहां पर आपको नंबर्स की analogy पूछी जाएंगी। चलिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर नेक्स्ट है हमारा टाइप टू, यहाँ पर नंबरों की analogy पूछी जाएगी। देखिए कुछ इस प्रकार, नीचे दिए गए प्रश्नों के विकल्पों में से संबंधित संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमें अब रिलेटेड नंबर को निकालना है। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है जिस प्रकार से छह संबंधित है दो सौ बावन से, उसी प्रकार से पांच संबंधित होगा और यहाँ पर हमें दिए गए हैं चार ऑप्शन। अब दोस्तों यहाँ पर जो नंबर analogy है वो थोड़ी सी पड़ती है डिफिकल्ट, थोड़ी सी पड़ती है टफ, क्योंकि इसमें क्या होता है दोस्तों लॉजिक बहुत सारे लगते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप इसके जितने क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे उतने आपके ये फंडे क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। चलिए, और एग्जाम पर्पज भी मैं आपको बता दूं, यदि आपको analogy नंबर से रिलेटेड आती है और यदि आपका आंसर एक मिनट के अंदर अंदर आता है तो ठीक है, नहीं तो फिर उसे स्किप करके आगे बढ़ जाइए, उसे बाद में सॉल्व करेंगे जब समय बचेगा तब। चलिए आइए, अभी तो हम यहाँ पर चैप्टर को सॉल्व कर रहे हैं तो हम सभी सवालों को इजीली जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे और देखिए क्या क्या लॉजिक लग सकता है। तो देखिए पहले सवाल में लिखा गया है जिस प्रकार से छह जो है वह संबंधित है किससे, दो सौ बावन से, उसी प्रकार से पांच संबंधित होगा किससे। तो देखिए यहाँ पर लॉजिक क्या लग रहा है उसे समझिएगा। यहाँ पर हम करेंगे देखिए इसको सॉल्व, छह का यदि मैं क्यूब कर दूं प्लस छह का यदि मैं स्क्वायर कर दूं तो क्या मुझे मिल जाएगा दो सौ बावन, ठीक है। छह का क्यूब कर दूं प्लस छह का स्क्वायर कर दूं तो क्या मिल जाएगा दो सौ बावन। उसी प्रकार से जैसा दोस्तों लेफ्ट हैंड साइड में हुआ है वैसा का वैसे ही हमें राइट हैंड साइड में भी करना है। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, पांच का क्यूब प्लस पांच का स्क्वायर, ठीक है। तो पांच का क्यूब कितना एक सौ पच्चीस प्लस पांच का स्क्वायर पच्चीस, मतलब यहां पर हमारा आंसर क्या आ गया डेढ़ सौ। क्लियर है, option C is right answer. समझ में आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर टू, यहां पर देखिए लिखा गया है जिस प्रकार से सात संबंधित है किससे, तीन सौ उनतीस से। जिस प्रकार से सात जो है वह संबंधित है तीन सौ उनतीस से, उसी प्रकार से नौ संबंधित होगा किससे। तो आइए फ्रेंड्स देखिए कैसे सॉल्व करेंगे इसे। सात का क्यूब, ठीक है, माइनस सेवन इंटू टू, तीन सौ उनतीस लेके आना है सात से, तो कैसे लेके आएंगे, सात का cube minus seven into two, ठीक है। जैसे सात का क्यूब क्या होता है थ्री फोर्टी थ्री माइनस सात दूनी चौदह। यदि क्यूब में से हम इसका दुगना करके जो ओरिजिनल नंबर है उसका दुगना करके माइनस कर दें तो यहाँ पर हमें ये जो संख्या है थ्री ट्वेंटी नाइन यह हमें मिल रही है। क्लियर है। तो जिस प्रकार से यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में आंसर आया है उसी प्रकार से हम राइट हैंड साइड में भी आंसर लेके आएंगे। तो यहाँ पर भी दोस्तों क्या करेंगे, हम नौ का क्यूब करेंगे माइनस क्या करेंगे नौ इंटू दो, मतलब जो भी ओरिजिनल नंबर दिया गया है उसका डबल इसमें से क्या कर देंगे, क्यूब में से माइनस कर देंगे। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर नौ का क्यूब क्या होता है, सात सौ उनतीस, और सात सौ उनतीस में से नौ दूनी अट्ठारह को यदि हम माइनस करेंगे तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या बच जाएगा दोस्तों, सेवन डबल वन। क्लियर है, तो ऑप्शन कौन सा सही है, ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, इसीलिए दोस्तों मैं आपसे बोल रहा था ये सवाल थोड़े से क्या होते हैं, डिफिकल्ट होते हैं, तो इनके आपको क्या करना पड़ेगी, प्रैक्टिस। बन जाएगा इजीली, ये कोई दिक्कत नहीं है, बस यहाँ पर लॉजिक लगाना आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, और वो कैसे आएगा जल्दी जल्दी, आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ अगले क्वेश्चनों पर। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, सात बटे पचास जिस प्रकार से संबंधित है नौ बटे बयासी से, उसी प्रकार से तेरह बटे एक सौ सत्तर संबंधित होगा किससे। यहाँ पर हमें दिए हैं चार ऑप्शन, और देखिए चार ऑप्शन कुछ कुछ बराबर बराबर के दिए गए हैं कि पंद्रह बटे दो सौ पच्चीस, पंद्रह बटे दो सौ चौबीस, पंद्रह बटे दो सौ छब्बीस और पंद्रह बटे दो सौ सत्ताईस। बिल्कुल सिंपल है। आइए देखिए यहाँ पर देखिए इन्होंने किया क्या है, जैसे पहला जो डिजिट लेते हैं हम सात और ये पचास, ठीक है, सात और ये बटे पचास। अब ये कैसे आ रहा है, तो देखिए सात से पचास कैसे आया, तो यहाँ पर जो भी सेवन है, मतलब जो भी नंबर दिया गया है इसका कर दिया गया है स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, मतलब ऊपर सात दिया था तो उसका स्क्वायर प्लस वन कर दिया तो क्या आ गया पचास। आगे देखिए नौ, नौ दिया गया है तो अब क्या बयासी लेके आना है, तो कैसे आएंगे, देखिए नौ तो ऐसे कैसे आ जाएगा, नौ का स्क्वायर प्लस वन तो कितना जाएगा एटी टू। क्लियर है। उसी प्रकार से आगे देखिए यहाँ पर तेरह, अब तेरह का वर्ग कितना होता है दोस्तों one sixty nine plus one करेंगे तो क्या जाएगा वन सेवेंटी। ठीक है, अब अगला क्या होगा, तो देखिए ऑप्शन बिल्कुल सिंपल है, पंद्रह पंद्रह दिए गए हैं, तो क्या करना है यहाँ पर हमें पंद्रह का वर्ग करना है, पंद्रह बटे पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ पच्चीस प्लस वन, तो क्या जाएगा दो सौ छब्बीस। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा दोस्तों, पंद्रह बटे दो सौ छब्बीस। क्लियर है, option C is right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जिस प्रकार से आठ का संबंध बहत्तर से है उसी प्रकार से संबंधित होगा, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, मतलब जो भी रिलेशन यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में निकलेगा उसी प्रकार से यहाँ पर राइट हैंड साइड में दो संख्याएं आएंगी और हमें यहाँ पर ये ऑप्शन दिए गए हैं दो संख्याओं के। ठीक है, अब देखिए आठ से बहत्तर कैसे आ सकता है, तो देखिए यहाँ पर मैं इसको सॉल्व करता हूँ। क्या करना है यहाँ पर आपको आठ और उसके बाद का एक जो नंबर आ रहा है, ठीक है, मतलब नौ, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन, तो नौ आठ क्या होता है बहत्तर, ठीक है, या आठ नाम क्या होता है बहत्तर। उसी प्रकार से यहाँ पर आपको कॉम्बिनेशन देखना है कि कौन सा कॉम्बिनेशन इनके जैसा है। तो पहला ऑप्शन चेक करते हैं, जैसे ग्यारह, अब ग्यारह के बाद में एक संख्या कौन सी आती है बारह, और ग्यारह और बारह का यदि मल्टीप्लाई कर दें तो क्या जाएगा वन थर्टी टू। तो यहाँ पर तो हमारा पहला ही ऑप्शन बिल्कुल सही निकल गया है ना दोस्तों, बिल्कुल सिंपल था। यहाँ पर हमने इसे निकाला, जो भी ओरिजिनल नंबर दिया था उसके बाद वाली संख्या और उसका मल्टीप्लीकेशन 72। उसी प्रकार से यहाँ पर हमारा पहला ऑप्शन लिखा था ग्यारह, ग्यारह का मल्टीप्लाई उसके अगले नंबर बारह से किया तो क्या आ गया वन थर्टी टू। तो जैसा रिलेशन यहाँ पर आठ का संबंध बहत्तर से आ रहा है उसी प्रकार से वैसा का वैसे संबंध यहाँ पर ग्यारह का किससे आएगा एक सौ बत्तीस से। क्लियर है, तो यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन भी कुछ इसी प्रकार दिया गया है। जिस प्रकार से 72 रिलेटेड करता है किससे? 108 से। जिस प्रकार से बहत्तर का संबंध 108 से है, उसी प्रकार से संबंधित हो गया इनमें से कौन सा? तो आइए इसे सॉल्व कर लेते हैं। 72 और 108, दोस्तों ये दोनों किसी न किसी एक ही पहाड़े में आते हैं। कौन से पहाड़े में? 12 के पहाड़े में। जी हाँ, देखिए यहाँ पर जैसे होता है बारह छंग बहत्तर भी होता है, उसी प्रकार से बारह नमक की 108। क्लियर है? तो यहाँ पर हमें रिलेशन क्या निकालना है कि कोई भी दो डिजिट यहाँ पर ऐसे होना चाहिए जो यहाँ पर 6 के मल्टीपल में और 9 के मल्टीपल में आए। ठीक है, तो देखिए आइए सॉल्व करते हैं यहाँ पर हम। तो पहला देखिए ऐसे यहाँ पर छत्तीस और सत्तावन एक ही पहाड़े में नहीं आ रहे हैं, बानवे और एक सौ तिरपन ये भी एक पहाड़े में नहीं आ रहे हैं। आगे देखते हैं सी ऑप्शन सी को, चौरासी और एक सौ छब्बीस ये एक ही पहाड़े में आते हैं। कौन से पहाड़े में? देखिए फोर्टीन, चौदह छंग चौरासी होता है दोस्तों, ठीक है, एटी फोर होता है। और उसी प्रकार से चौदह नमाकी क्या होता है? एक सौ छब्बीस। क्लियर है? तो यहाँ पर हमें हमारा आंसर मिल गया कौन सा? ऑप्शन सी। ठीक है, तो ये सवाल बिल्कुल इजी हो गया यदि पहाड़ याद है तो, है ना दोस्तों? तो पहाड़ याद करना भी जरूरी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। थर्टी फाइव जिस प्रकार संबंधित है किससे? सिक्सटी सिक्स से, उसी प्रकार से ट्वेंटी नाइन रिलेटेड होगा किससे? आइए देखिए यहाँ पर कैसे सॉल्व करेंगे इसे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम पैंतीस से छाछठ कैसे लेके आ सकते हैं? तो यदि मैं थर्टी फाइव में थर्टी वन को यदि ऐड कर दूं तो क्या जाएगा? सिक्सटी सिक्स। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर हम ट्वेंटी नाइन में क्या ऐड कर दें? थर्टी वन। जैसे यहाँ पर यदि थर्टी वन ऐड किया है तो यहाँ पर भी हमें क्या करना पड़ेगा? थर्टी वन ऐड करना पड़ेगा। क्लियर है? तो यहाँ पर क्या जाएगा हमारा आंसर? सिक्सटी। ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन बी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, जिस प्रकार से चौदह संबंधित है किससे? अंठानवे से। ठीक है, उसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं, अठारह संबंधित है किससे? एक सौ बासठ से। उसी प्रकार से छब्बीस संबंधित होगा किससे? तो चलिए आइए इसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में एक सीरीज चल रही है जैसे चौदह, तो चौदह का स्क्वायर दोस्तों कितना होता है? 196। क्लियर है? तो इसका क्या कर दिया गया है? आधा। ठीक है, दो नाम अट्ठारह बचे एक, दो अट्ठी सोलह, तो क्या आ गया? 98। देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, चौदह संबंधित है किससे? अंठानवे से। तो कैसे आया? चौदह का स्क्वायर करा, उसको आधा कर दिया। आगे देखिए यहाँ पर अठारह, अठारह को क्या करेंगे? अठारह का भी स्क्वायर करेंगे, तो अठारह का स्क्वायर कितना दोस्तों? तीन सौ चौबीस, और इसका आधा कर देंगे तो क्या जाएगा? एक सौ बासठ। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर हम छब्बीस का स्क्वायर करना है, तो छब्बीस का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों? सिक्स सेवेंटी सिक्स, उसका आधा कर देंगे तो क्या जाएगा? दो तिया छः, दो तिया छः और दो अट्ठी सोलह, तो तीन सौ अड़तीस। कौन सा ऑप्शन सही है हमारा? ऑप्शन सी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए फ्रेंड्स देखिए अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है 6415 रिलेट करता है 5304 से, उसी प्रकार से 7896 रिलेट करेगा किससे? तो देखिए ये बिल्कुल सिंपल है, जितना दिखने में टफ है उतना ही बिल्कुल सिंपल है। देखिए छह से यदि पांच पर जाएंगे तो क्या होगा, माइनस वन, चार से तीन पर जाएंगे माइनस वन, एक से जीरो पर जाएंगे माइनस वन और पांच से चार पर जाएंगे तो माइनस वन। मतलब क्या किया गया है यहाँ पर, सभी में minus one minus one minus one minus one किया गया है। या फिर बोल सकते हैं जो भी नंबर दिया गया है उसमें से वन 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 को माइनस कर दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर भी जो हमें नंबर दिया गया है इन सभी में क्या करेंगे हम वन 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 को माइनस कर देंगे। ठीक है, तो सात में से एक गया छः, फिर यहाँ पर सात, यहाँ पर आठ और यहाँ पर पांच। बिल्कुल सही है, आंसर आ गया हमारा सिक्स सेवन एट फाइव। कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन सी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन कहता है जिस प्रकार से दो संबंधित है नौ से, उसी प्रकार से संबंधित होगा किससे? तो देखिए दो से नौ लेके आना है या दो का रिलेशन हमें नौ से निकालना है। चलिए आइए निकालते हैं। तो दो से नौ कैसे ला सकते हैं दोस्तों? यदि मैं दो का क्यूब करके प्लस वन कर दूं तो दो का क्यूब कितना दोस्तों, आठ प्लस वन बराबर कितना हो गया, नौ। तो आइए यहाँ पर हमें चेक करना है किसका क्यूब प्लस वन करेंगे तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा हमारा। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल सिंपल दिख रहा है चार, है ना, यही आंसर हमारा क्या होगा, सही। क्योंकि जब हम चार का क्यूब करेंगे और प्लस वन ऐड करेंगे, जैसे कि चार का क्यूब क्या होता है दोस्तों, सिक्सटी फोर, और प्लस वन करेंगे तो क्या जाएगा, सिक्सटी फाइव। तो जैसा रिलेशन यहाँ पर दो से नौ का निकला है वैसा का वैसे ही रिलेशन यहाँ पर किसका, चार का पैंसठ से निकला है। क्लियर है। चलिए आइए एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं टाइप टू का। यहाँ पर हमें दिया गया है फोर फोर टू का संबंध किससे है, ट्वेंटी वन से है। उसी प्रकार से यहाँ पर संबंधित होगा किससे? तो देखिए यहाँ पर आपको स्क्वायर याद होना चाहिए, बिल्कुल सिंपल है। इक्कीस का दोस्तों स्क्वायर क्या होता है, फोर फोर्टी वन, है ना, फोर फोर वन। यहाँ पर क्या लिखा है, फोर फोर टू, तो क्या कर दें, प्लस वन। और उसी प्रकार से यहाँ पर आपको देखना है कि तेरह का स्क्वायर प्लस वन करेंगे तो दो सौ तेईस आएगा क्या, नहीं। चौदह का स्क्वायर प्लस वन करेंगे तो दो सौ अड़तीस आएगा क्या, नहीं। उन्नीस का स्क्वायर करके प्लस वन करेंगे तो तीन सौ तेईस आएगा क्या, नहीं। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या सही है, ऑप्शन डी। चेक कर लीजिए उसे भी। सोलह का स्क्वायर, सिक्सटीन का स्क्वायर प्लस वन, तो दो सौ छप्पन प्लस वन ऐड करेंगे तो क्या जाएगा, दो सौ सत्तावन। ठीक है, यहाँ पर हमारा आंसर कौन सा सही है, ऑप्शन डी। क्लियर है। तो दोस्तों टाइप टू में यहाँ पर इतना ही था। आइए टाइप थ्री की तरफ चलते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं टाइप थर्ड। अब टाइप थर्ड में जो है आपको दोस्तों अल्फाबेट दिए जाएंगे। जिस प्रकार से अभी हमने यहाँ पर दो टाइप पढ़े हैं उसी प्रकार से हम थर्ड टाइप भी पढ़ेंगे। यहाँ पर बस आपको क्या है दोस्तों, अल्फाबेट दिए जाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए हमें दिया गया है पहले क्वेश्चन में, जिस प्रकार से टी ओ एल संबंधित है डब्ल्यू आर ओ से, उसी प्रकार से जी आर ए संबंधित होगा किससे।
अब दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको इस समय स्टार्टिंग में पहले ही बोला था, जब मैंने आपको कोडिंग डिकोडिंग पढ़ाया था कि आप ए बी सी डी के नंबर, ठीक है, मतलब अल्फाबेट के नंबर जो हैं वो जेड तक याद कर लीजिएगा, आपको काम आएंगे। तो वो यहाँ पर भी काम आएंगे। क्लासिफिकेशन हमने पढ़ा उसमें भी काम आए थे। अब इसके बाद में हम अल्फाबेटिक सीरीज पढ़ेंगे उसमें भी काम आएंगे, ठीक है। तो एबीसीडी के नंबर दोस्तों आपको यदि याद होंगे तो आपको इन क्वेश्चनों को सॉल्व करना बिल्कुल ही आसान होगा और जल्दी जल्दी सॉल्व हो जाएंगे। चलिए आइए देखिए कैसे। यहाँ पर हमें पहले कैरेक्टर को पहले कैरेक्टर से, दूसरे कैरेक्टर को दूसरे कैरेक्टर से और तीसरे कैरेक्टर को तीसरे कैरेक्टर से रिलेट करना है। तो देखिए दोस्तों टी से डब्ल्यू पर जाएंगे मतलब क्या हो रहा है प्लस थ्री, ओ से आर पर जाएंगे मतलब क्या हो रहा है प्लस थ्री, और एल से ओ पर जाएंगे तो भी क्या होगा प्लस थ्री। तो सभी में क्या करना है दोस्तों प्लस थ्री यहां पर लिख लीजिए। अब बस जोड़ दीजिए। देखिए यहां पर क्या जाएगा, जी में यदि मैं तीन जोड़ दूं तो क्या जाएगा जे, आर में तीन जोड़ दूं तो क्या जाएगा यू, और ए में तीन जोड़ दूं तो क्या जाएगा डी। क्लियर है? तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा जे, यू और D. Option A is right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, यहां पर अब चार कैरेक्टर दिए गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले से पहले को मिलाइए, दूसरे से दूसरे को, तीसरे से तीसरे को और चौथे को चौथे से। आइए कनेक्ट करते हैं। आर से यदि दोस्तों वी पर जाएंगे तो क्या होगा प्लस फोर, उसी प्रकार से ओ से टी पर जाएंगे तो क्या होगा प्लस फाइव, एल से आर पर जाएंगे प्लस सिक्स और एफ से एम पर जाएंगे तो क्या होगा प्लस सेवन। क्लियर है? तो यहां पर एक सीरीज फॉलो हो रही है, यहीं पर लिख लेते हैं plus four, plus five, plus six और प्लस सेवन। तो पहले कैरेक्टर में क्या जोड़ दूं चार। तो आइए फ्रेंड्स यहां पर जोड़ लेते हैं। एन में यदि हम चार जोड़ेंगे तो क्या जाएगा दोस्तों आर। उसी प्रकार से ओ में यदि हम पांच जोड़ेंगे तो क्या जाएगा टी। उसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं, डी में यदि हम छह जोड़ेंगे तो क्या जाएगा जे, और आखिरी क्या बचा दोस्तों हमारा पी। यदि पी में हम सात जोड़ेंगे तो क्या जाएगा डब्ल्यू। तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा आर टी जे डब्ल्यू। कौन सा ऑप्शन सही है ऑप्शन ए। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, यहां पर दिया गया है डी एफ I am संबंधित है किससे सी ई एच एल से। तो उसी प्रकार से यहां पर अब दिया गया है क्वेश्चन मार्क, मतलब यहां पर हमें अब पहला स्टेप निकालना है और दूसरा स्टेप हमें जो है वह दिया गया है के एम पी टी। तो आइए यहाँ पर पहले हम लेफ्ट हैंड साइड में रिलेशन निकाल लेते हैं। तो देखिए दोस्तों डी से यदि हम सी पर जाएंगे तो क्या होगा माइनस वन, एफ से ई पर जाएंगे तो क्या होगा माइनस वन, आई से एच पर जाएंगे माइनस वन और एम से एल पर जाएंगे तो भी माइनस वन। तो सभी में क्या हो रहा है दोस्तों माइनस वन। यहां पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, हमें बाद वाले कैरेक्टर दिए गए हैं और पहला वाला स्टेप जो है हमसे पूछा गया है। तो यहां पर देखिए जब यहां पर इनमें से पहले स्टेप में से दूसरे स्टेप में कैसे गए माइनस वन करके, यहां पर दूसरा स्टेप दिया है तो यहां पर हम पहला स्टेप कैसे लेके आएंगे प्लस वन करके। तो सभी में क्या कर दो दोस्तों प्लस वन। ठीक है, आइए यहां पर सॉल्व करते हैं। तो यदि मैं के में एक जोड़ दूं तो क्या जाएगा एल, ठीक है। उसी प्रकार से एम में यदि मैं एक जोड़ दूं तो क्या जाएगा एन। उसी प्रकार से दोस्तों पी में एक जोड़ दूं तो क्या जाएगा क्यू, और उसी प्रकार से टी में यदि मैं एक जोड़ दूं तो क्या जाएगा यू. अब आइए देखिए इसे सॉल्व करते हैं। ये पहला पद आया है हमारा, ठीक है। इसी के आगे ये दूसरा पद मैं लिख लेता हूं के एम, पी और टी। देखिए यहाँ पर दोस्तों minus one minus one minus one करके आंसर आया था, यहाँ पर भी वैसे ही आंसर आएगा, पर यहाँ पर हमें पहला पद पूछा था, ठीक है, इसलिए यहाँ पर हमने प्लस वन किया है। यदि आप इसमें से minus one minus one minus one minus one कर देंगे तो हमारा ये आंसर बिल्कुल आ जाएगा, बिल्कुल सही है। क्लियर है? तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या है? एल एन क्यू यू। कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन ए। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन दिया है के एस जे रिलेटेड है किससे? एम यू एल से। उसी प्रकार से आर सी यू रिलेटेड होगा किससे? तो आइए निकालते हैं। पहले से पहले को मिलाइए, तो यदि के से हम एम पर जाएंगे तो क्या होगा? प्लस टू, एस से यू पर जाएंगे तो क्या होगा? प्लस टू, और जे से एल पर जाएंगे तो भी क्या होगा? प्लस टू। यहां पर भी क्या कर दीजिए? Plus two plus two plus two. तो यदि आप आर में दो जोड़ेंगे तो क्या जाएगा? टी। फिर आप यदि आप सी में दो जोड़ेंगे तो क्या जाएगा? ई। और यदि आप यू में दो जोड़ देंगे तो क्या जाएगा? डब्ल्यू। क्लियर है? चलिए तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा? टी, ई और डब्ल्यू। कौन सा ऑप्शन सही है? Option D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है C H related to F P. तो देखिए यहां पर सी से हम एफ पर जाएंगे तो क्या होगा? प्लस थ्री, और एच से पी पर जाएंगे तो क्या होगा? प्लस एट। ठीक है, सी से एफ पर गए तो प्लस थ्री और एच से पी पर गए तो क्या होगा? प्लस एट। वही का वही हमें यहां पर करना है। प्लस थ्री करना है किसमें? जी में, और प्लस एट करना है किसमें? के में। तो यहां पर हमारा आंसर क्या जाएगा? जे और एस। क्लियर है? कौन सा ऑप्शन सही है? Option A. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन दिया है, जिस प्रकार से एफ यू रिलेटेड है किससे? यू एफ से, उसी प्रकार से आर एस रिलेटेड होगा किससे? तो देखिए यहां पर दोस्तों एफ और यू रिलेटेड करता है किससे? यू एफ से। तो मैंने आपको दोस्तों पढ़ाया था कोडिंग डिकोडिंग में, एफ का उल्टा होता है यू और यू का उल्टा होता है क्या? एफ। तो यहां पर दोस्तों अपोजिट सीक्वेंस जो है, अपोजिट अल्फाबेट जो है, उनके थ्रू analogy बनाई गई है। यहां पर दोस्तों आर का उल्टा क्या होता है? आई, इंडियन रेलवे, याद करवाया था दोस्तों मैंने आपको। और एस का उल्टा क्या होता है? एच, सुपर हीरो या सुपर हीरोइन। क्लियर है? याद आया कुछ? ठीक है, तो आर एस का संबंध किससे होगा? I H से। तो यहां पर आंसर कौन सा सही है हमारा? Option A. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए यहाँ पर जीपी संबंधित है किससे? टीके से। उसी प्रकार से डीआर संबंधित होगा किससे? इसे भी लिख लेते हैं, जीपी रिलेटेड टू टीके। तो देखिए दोस्तों जी का उल्टा होता है टी, ग्रुप तड़ी, और पी का उल्टा होता है के, पी के, मैंने आपको पढ़ाया था। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर हम रिवर्स कर लेते हैं, तो डी का उल्टा होता है क्या? डब्ल्यू, दूध वाला, याद करवाया था दोस्तों मैंने आपको, कैसे याद करेंगे? डी का उल्टा डब्ल्यू, दूध वाला। उसी प्रकार से आर का उल्टा क्या होता है? आई, ये कैसे याद रखेंगे? इंडियन रेलवे, इंडियन रेलवे। ठीक है, आर का उल्टा आई, आई का उल्टा आर। तो यहां पर डी आर का संबंध होगा किससे? डब्ल्यू आई से। कौन सा ऑप्शन सही है? Option B.
चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कितना है, जिस प्रकार से जे टी रिलेटेड है एन एक्स से, उसी प्रकार से यहाँ पर इन चारों में से कौन सा संबंधित होगा, इनके जैसा। ठीक है, जो संबंध इन दोनों के बीच में है वैसा का वैसी रिलेशन इनमें से किसके पास है। तो आइए पहले इसे सॉल्व कर लेते हैं, फिर इन ऑप्शन को चेक कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, जे से यदि हम एन पर जाएंगे, यहां पर लिख लेते हैं इसे J T related to N X. यदि जे से एन पर जाएंगे तो क्या होगा, प्लस फोर, और टी से एक्स पर जाएंगे तो भी क्या होगा, प्लस फोर। तो यहां पर हमें कॉम्बिनेशन देखना है प्लस फोर प्लस फोर वाला। ठीक है, तो यहां पर देखिए कॉम्बिनेशन कौन सा सही है। देखिए यदि जी में चार जोड़ दूं तो के तो आ जाएगा, परंतु एस में चार जोड़ूंगा तो यू आएगा क्या, नहीं। अगला देखते हैं, टी में यदि मैं चार जोड़ दूं तो एक्स आ जाएगा, और पी में यदि चार जोड़ दूं तो क्या आ जाएगा, टी। मतलब यहाँ पर हमारा आंसर कौन सा सही है, ऑप्शन बी। कैसे देख लीजिए, यहाँ पर टीपी रिलेटेड टू किससे, एक्स टी से, यही होगा हमारा आंसर। यदि टी में हम चार जोड़ेंगे, है ना, बीस में चार जोड़ेंगे तो चौबीस, और पी पहला प्यार सोलह में, तो पी पहला प्यार सोलह प्लस चार जोड़ देंगे तो क्या जाएगा, टी फोर तलाक। याद करवा था मैंने आपको एबीसीडी का नंबर इसी प्रकार से। तो यहाँ पर हमारा आंसर कौन सा सही होगा, ऑप्शन बी। चलिए आइए इसके दो क्वेश्चन और देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, जिस प्रकार से आरजी रिलेटेड है किससे, क्यूई से, उसी प्रकार से एलबी रिलेटेड होगा किससे। तो देखिए आर का संबंध क्यू से मतलब माइनस वन, और जी को रिलेट करेंगे ई से तो क्या होगा, माइनस टू। ठीक है, यहाँ पर माइनस वन माइनस टू हुआ है तो यहाँ पर भी क्या करेंगे, माइनस वन माइनस टू। तो एल में माइनस वन कर दीजिए, क्या जाएगा के, और बी में माइनस टू करेंगे तो क्या जाएगा जेड। इस चीज का दोस्तों ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ पर बी और बी में से यदि मैं दो माइनस कर दूंगा, मतलब ए और बी दोनों क्या हो गए माइनस। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बचा हमारा जेड, मतलब एबीसीडी जो है वो कंटिन्यूस चलती रहती है। ए से लेके जेड पर गए तो वापस एबीसीडी चलता रहता है। ठीक है, ए बी, तो यहाँ पर दो माइनस कर दिया तो क्या आ गया जेड। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, क्लास क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है आरपी का संबंध जिस प्रकार से एस क्यू से है, उसी प्रकार से यहाँ पर इनके जैसा रिलेशन किसका होगा। तो देखिए यहाँ पर यदि मैं आर में एक जोड़ दूं तो क्या जाएगा एस, और पी में एक जोड़ दूं तो क्या जाएगा क्यू। उसी प्रकार से यहाँ पर प्लस वन का हमें रिलेशन देखना है। तो क्या जे में एक जोड़ूंगा तो आई आएगा क्या, नहीं। एम में एक जोड़ूंगा तो एन आएगा क्या, बिल्कुल आएगा। पर ए में एक जोड़ूंगा तो क्या आएगा, बी। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन भी गलत है। देखिए ऑप्शन थर्ड को देखिए, यदि के में यदि मैं एक जोड़ दूं तो एल आ जाएगा क्या, बिल्कुल आएगा। और जी में एक जोड़ दूं तो एच आ जाएगा क्या, बिल्कुल आएगा। यहाँ देख लीजिए के जी से एल एच, के में यदि एक जोड़ेंगे तो क्या जाएगा एल, उसी प्रकार से जी में एक ऐड करेंगे क्या जाएगा एच। क्लियर है। तो यहां पर हमारा आंसर कौन सा सही होगा दोस्तों, ऑप्शन सी। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, यहाँ पर analogy में इतना ही। यहाँ पर मेरे द्वारा आपको तीनों टाइप कवर करा दिए गए हैं, टाइप वन, टाइप टू और टाइप थ्री। अच्छी प्रैक्टिस करिए, इनके क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो यदि दोस्तों मेरे द्वारा बताए गए आपको लॉजिक और क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बने रहिए मेरे साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।